यूं तो हर कोई अपनी पहली सेलरी यहाँ पर काफी संजो के रखता है काफी प्यार से रखता है लेकिन इसी के साथ हमारे जो सेलिब्रिटीज है उनकी पहली सेलरी कैसी थी और कितनी थी वो जानने के लिए फैन्स काफी उसाहित रहते हैं ऐसे में टीवी की जानी मानी एक्ट्रेस स्वेता तीवारी आज उनका जनमदीन है जो सबसे पहले तो हमारी तरफ से स्वेता जी को जनमदीन की धेरो सुबकाम नहीं तो वहीं एक ताक कापूर के सीरर कसोटी जिंदगी से घर घर में अपनी जगा बनाने वाली स्वेता पिक रहती है आज स्वेता ने भले ही कामया भी हासिल कर ली हो लेकिन एक समय ऐसा भी था जब उन्हें एक एक पैसे पर का महताज होना पड़ता था उतरप्रदेश की पताफगड की रहने वाली स्वेता तीवारी ने एक ट्रेवल एजनसी में काम किया जहां उन्हों सेलरी के तोर पर 500 रुपए महीना मिलती थी स्वेता तीवारी ने केवल 18 साल की उम्रों में भोचपुरी स्टार राजा चौधरी से शादी की हाला कि बाद में दोनों का तलाख हो गया दोनों से एक बेटी है जिसका नाम पलक चौधरी है उसके बाद दूसरी शादी की अभिनव कोली से अभिनव कोली से स्वेता की मलाकात एक टीवी शो के दुरान हुई थी वहीं से दोनों की दोस्ती गहरी हुई तीन साल ताके एक दूसरे को डेट करने के बाद दोनों ने साल 2013 में शादी की साल 2016 में सुवेता तीवारी ने एक बेटे को जम दिया जिसका नाम रियांश है आपको बता दी कि सुवेता तीवारी के करियर ने तब रफतार पकड़ी जब उन्होंने बिग बॉस सीजन 4 का खिताब अपने नाम किया तो ऐसे में हम तो उन्हें धेरो विशिज देते हैं उनकी इस खास बॉर्डे पर